राम राम दोस्तों, आइए आज के Mensuration की पार्ट पा, पार्ट पाँच की ओर बढ़ते हैं। कुछ प्रॉब्लम की वजह से वीडियो नहीं आ पा रही थी, लेकिन अब कंटिन्यू वीडियो आपको मिलेगी। तो पार्ट पाँच में आज हम पढ़ेंगे त्रिभुज। त्रिभुज की बात करें तो मेनली त्रिभुज भाई साहब दो टाइप को, दो कैटेगरी में से बांटा जाता है। एक होता है भाई साहब भुजा के आधार पर, दूसरा होता है कोणों के आधार पर। भुजा के आधार पर भी तीन, कोण के आधार पर भी तीन। भुजा के आधार पर बात करें तो सबसे पहला बात किया जाए, ये होगा आपका समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज। दूसरा बात करें विषमबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज। तीसरी बात करें समद्विबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज तीनों भुजा बराबर होती है, विषमबाहु त्रिभुज में तीनों भुजा समान होती है, समद्विबाहु में दो भुजा क्या होती है, समान होती है। अगर आपके बात करें कोण के आधार पर तो पहला होगा न्यून कोण त्रिभुज, जिसका तीनों कोण नब्बे से छोटा होगा। दूसरा होगा समकोण त्रिभुज, जिसका कोई एक कोण नब्बे डिग्री होगा। और तीसरा हो जाएगा अपना अधिक कोण त्रिभुज, जिसका कोई एक कोण नब्बे से क्या होगा, बड़ा होगा। तो ये त्रिभुज के प्रकार हो गए। आइए और बात करते हैं, तो ये पॉइंट आपको भी याद रखनी है। अगर आपसे बात करें त्रिभुज का निर्माण कैसे होगा, त्रिभुज का निर्माण की बात करें तो सबसे बड़ी बात भाई साहब, अगर त्रिभुज की तीन भुजा आपके सामने दे दी और सी सबसे बड़ा हो, सबसे बड़ा हो, तो आपको ये याद रखना है <clears throat> त्रिभुज की अगर आपसे पूछे कि न्यून कोण त्रिभुज की पहचान कैसे करेंगे, तो जो न्यून कोण त्रिभुज होगा उसकी पहचान होती है अगर सी बड़ा है तो ये पॉइंट आपको याद रखना है कि सी स्क्वायर जो होगा, माने सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर क्या होगा, योग स्क्वायर छोटा होगा इस शेष दो भुजाओं के योग से, स्क्वायर के योग से। ये न्यून कोण की क्या होती है, पहचान होती है। अधिक कोण की पहचान की, अधिक कोण के पहचान की बात किया जाए तो जो अधिक कोण होता है ये भाई कैसे बनता है, इसमें जो सबसे बड़ी का स्क्वायर होगा ये शेष दो के स्क्वायर से क्या होगा, बड़ा होगा। और बात कर लेते हैं समकोण की। समकोण तो आप पाइथागोरस प्रमेय जानते हैं कि जो सबसे बड़ी भुजा कर्ण होती है उसका जो मान होता है बराबर होता है शेष दो भुजाओं के योग के। ये तीन आपके न्यून कोण, अधिक कोण और समकोण की क्या है, पहचान है। ये पॉइंट आपको याद रखना है।
और पहला पॉइंट तो आपको ये देखना है, और आपको ये देखना है कि अगर त्रिभुज की तीन भुजा आपके सामने दी गई हो, तीन भुजा आपके सामने है, तो त्रिभुज की जो तीसरी भुजा होती है दो भुजा के अंतर से क्या होगी, बड़ी होगी, मान लगा देते हैं, कोई इधर उधर घटा दे छोटा बड़ा करके। और त्रिभुज की दो भुजा का अंतर जो होता है वो बड़ा होता है त्रिभुज की दो छोटी भुजाओं के योग से, ये वाला वैल्यू क्या होता है, बड़ा होता है। बात समझ में आया? त्रिभुज की दो छोटी भुजाओं का अंतर जो होगा ये तीसरी भुजा से क्या होगा, छोटा, और त्रिभुज की दो बड़ी भुजाओं का जो योग होगा ये तीसरी भुजा से क्या होगा, बड़ा होगा। ये पॉइंट आपको याद रखना है। ये होगा त्रिभुज के निर्माण की कंडीशन। और बात करते हैं, और बात करें अगर कोई भी त्रिभुज आपके सामने नजर आ जाए, कोई भी, जरूरी नहीं कि समकोण समबाहु कुछ कैसा भी हो, मतलब नहीं है। अगर कोई भी त्रिभुज हो, अगर इसकी एक ऊंचाई एच दे दिया जाए, एक ऊंचाई एच है, ए बी सी है, सामने वाला ये आधार मान लेते हैं, ए के सामने सी के सामने सी, बी के सामने बी। तो अगर आपसे त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछ ले तो फार्मूला आप जानते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल नहीं जानते तो बता ही देते हैं, एक बटे दो आधार इंटू क्या होता है भाई, ऊंचाई होती है। ये हो गया। और त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर मान लीजिए त्रिभुज की तीनों, ये तो होता है बेसिक फार्मूला यही होता है, लेकिन आपको अगर तीन भुजा दिया हो, अगर तीन भुजा ए बी सी दिया हो तो क्षेत्रफल आप क्या यूज करेंगे, हीरो सूत्र यूज करेंगे। हीरो सूत्र क्या होता है, आप S, S minus A, S minus B, S minus C, ये हीरो सूत्र है, जहां एस क्या है, A plus B plus C का आधा, एस को क्या कहा जाता है, अर्ध परिमाप कहा जाता है। ये पॉइंट आपको याद रखनी है। कभी-कभी देखिए यहाँ पे आप, आप जो अर्थमेटिक होता है वहाँ ट्रिक से काम चल जाता है, लेकिन यहाँ कंसेप्ट पता होना जरूरी है, तब जाके आपकी ज़िंदगी अच्छे से कटेगी। अगर परिमाप की बात करें, परिमाप, तो परिमाप क्या होगा, तीनों भुजाओं का योग A plus B plus C, ये परिमाप होता है। ये पॉइंट आपको याद रखनी है। आइए और आगे बढ़ते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल भी हमने बता दिया। और अगर बात किया जाए, मान लेते हैं एक त्रिभुज है, कैसा भी त्रिभुज, इसके अंतर्गत एक वृत्त बना है, इसकी त्रिज्या आपसे पूछ रहा है, अंतःवृत्त की त्रिज्या पूछ रहा है, अंतःवृत्त की त्रिज्या आपसे पूछ ले, तो इसमें भी घबराने की बात नहीं है। इसकी कहीं ना कहीं सेंटर होगा और इसको इसके केंद्र से आपके सिर से मिला देते हैं त्रिभुज के, और इसकी त्रिज्या है तो इस पे लंब डाल देते हैं आर होगा, इस पे भी लंब डाल देते हैं आर होगा, इस पे भी लंब डाल देते हैं आर होगा।
थोड़ा सा ए बी सी, सामने वाली भुजा ए, सामने वाली भुजा सी, सामने वाली भुजा बी। अब थोड़ा सा इस पे गौर कीजिए, ओ मान लेते हैं त्रिभुज बी ओ सी, इस वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज सी ओ ए का क्षेत्रफल, सी ओ ए का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ए ओ बी का क्षेत्रफल, ए त्रिभुज ए ओ बी का जो क्षेत्रफल, ए ए और ये इतना पूरा, ये इतना, ये इतना, ये अगर तीनों जोड़ दे तो त्रिभुज के क्षेत्रफल के क्या हो जाएगा, त्रिभुज ए बी सी का क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल के बराबर होना चाहिए। तो अब एक बात बताइए, त्रिभुज बी ओ सी का क्षेत्रफल एक बटे दो, आधार कितना है, ए है, त्रिज्या कितना है, ऊंचाई सिलसिलम कितना आर है, तो एक बटे दो ए इंटू आर, ऐसे एक बटे दो बी इंटू are, एक बटे दो सी इंटू are, त्रिभुज का क्षेत्रफल मान लेते हैं डेल्टा है। अब बताइए आर आर सब जगह है, आर कॉमन कर लिए तो ए बी सी बचा और नीचे नीचे बेस समान है तो अब क्या होगा, बटे दो हो गया, ये डेल्टा आ गया। तो आर बराबर इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, अर्ध परिमाप है यस बराबर डेल्टा, तो आर बराबर कितना आ गया, डेल्टा बटे एस। मतलब कहने का अगर आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल पता हो और अर्ध परिमाप पता हो तो आप अंतर्वृत्त की त्रिज्या निकाल सकते हैं। और आइए बात करते हैं, अगर कोई भी त्रिभुज हो, अगर इसमें बाहर बाहर वृत्त बना दे, उसकी त्रिज्या आपसे पूछ ले तो कुछ करने की जरूरत नहीं है। ए बी सी ए आपके सामने क्या है, इसके त्रिभुज है, इसकी मान लेते हैं अंत बाहर की त्रिज्या जो होगी इसके शीर्ष से गुजरेगी, तो ये मिला देते हैं इसके शीर्ष से, से ये ओ हो गया, ये आर है, ए भी आर है और ए भी कितना है, आर है। आइए देखते हैं, एक पॉइंट आपको याद रखना है, ये सामने वाली भुजा ये हो जाएगी, सामने वाली सी हो जाएगी और सामने वाली भुजा सॉरी ये और ये बी हो जाएगी। अब एक बात बताओ, अगर हमें दो को दो भुजा दिया है, इनके बीच का कोण दिया है, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, तो याद रखिएगा अगर दो भुजा दिया हो उनके बीच का कोण दिया हो तो एक बटे दो बी इंटू सी और साइन कितना ए होता है, ये त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है। कब होता है, अगर दो भुजा दिया हो उनके बीच का कोण दिया हो, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। और आपको एक बात ध्यान रखनी है कि अगर साइन रूल, ये आपको जब ज्योमेट्री पढ़ाएंगे तो वहाँ प्रूव करके दिखाएंगे, साइन रूल क्या होता है, ए अपान साइन ए, मतलब कहने का ये भुजा अपान सामने वाला कोण, ये भुजा अपान सामने वाला कोण बराबर होगा बी भुजा अपान सामने वाला कोण, बी अपान साइन ए बराबर C upon sine C, B upon sine B, C upon sine C बराबर टू are होता है। अब एक बात बताइए थोड़ा, अगर हम इनको इनको दोनों को बराबर करें तो ए बाई साइन ए बराबर टू are होगा। तो आप अगर आपसे यहाँ से हमें साइन ए का मान चाहिए तो साइन इधर गया तो साइन ए बराबर आ जाएगा ए अपान टू are आ गया। अब इसी चीज़ को उठा के यहाँ रख लेते तो डेल्टा बराबर एक बटे दो B C into A by two R. अब एक बात बताइए, डेल्टा बराबर ए बी सी इंटू में अपान दो दूनी चार आर. अब बताइए आर का यहाँ भेद देते तो आर बराबर A B C upon four delta. मतलब कहने का अगर तीन भुजा दिया है तो हम बाह्य वृत्त की त्रिज्या भी निकाल सकते हैं और डेल्टा हीरो सूत्र से निकाल सकते हैं। तो ये रहा बेसिक सी थ्योरी है। अब इस थ्योरी को पढ़ने के बाद हम कुछ क्वेश्चन करते हैं। आइए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जी हाँ, ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन है, एक त्रिभुज की दो भुजा क्रमशः निन्यानवे और एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर है, तो कुल कितने त्रिभुज संभव है, ये आपसे पूछ रहा है। तो घबराना नहीं है यार, आप बताइए एक त्रिभुज की एक, पहले बेसिक्स छोटा सा कर लेते हैं। एक त्रिभुज की दो भुजा क्रमशः चार और दस सेंटीमीटर है, तो तीसरी भुजा क्या हो सकती है, ये आपसे पूछ रहा है। तो आप एक बात बताइए, अगर अभी हमने पढ़ाया था जो तीसरी भुजा होती है इन दोनों के अंतर से ए माइनस बी से बड़ी होगी और इन दोनों के योग से क्या होगी, छोटी होगी। तो ए माइनस बी दस में से चार गया छः और सी होगी दस और चार कितना हो गया चौदह, दस और चार कितना हो गया चौदह। इसका मतलब जो तीसरी भुजा होगी वो छः से बड़ी माने सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह से छोटी माने तेरह, ये हो सकती है अगर सभी भुजा पूर्णांक माने सात से तेरह के बीच में और सात से तेरह तक कर लेकर के सभी संख्या इसकी क्या होगी भुजा। अगर पूछा होता अगर सभी भुजा पूर्णांक है, अगर सभी भुजा पूर्णांक होता तो कितने त्रिभुज संभव होते, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितने त्रिभुज संभव है, सात त्रिभुज संभव है। ये आपको याद रखनी है। आइए आइए क्वेश्चन करते हैं थोड़ा लंबे वाले पे। कह रहा है कि एक त्रिभुज की दो भुजा निन्यानवे और एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर है, तो कुल कितने त्रिभुज संभव हैं यदि भुजा पूर्णांक हो, यदि सभी भुजा पूर्णांक हो, ऐसा देना चाहिए, भुजा क्या हो, पूर्णांक हो। तो घबराना नहीं है। अभी हमने बोला भाई जो तीसरी भुजा होगी इन दोनों के अंतर से बड़ी होनी चाहिए, सौ हो गई, एक सौ निन्यानवे से निन्यानवे के सौ हो गया, और दोनों के योग जोड़ दो, नौ नौ अट्ठारह एक आठ, नौ नौ अट्ठारह एक उन्नीस, एक एक दो दो सौ अंठानवे हो गया। तीसरी की भुजा सौ से बड़ी माने एक सौ एक से लेकर के दो सौ अंठानवे से छोटा माने दो सौ संतानवे तक होनी चाहिए, तो एक सौ एक से दो सौ संतानवे तक कुल कितनी संख्या है, तो आप चेक करेंगे, आपको, आपको बताए थे इन दोनों का अंतर और एक जोड़ दो। जैसे आपसे पूछे दो से पाँच तक कितनी संख्या हुई, तो आप लोग कहेंगे तीन, जो गलत है, एक दो है, एक तीन है, एक चार है, एक पाँच है, कितनी संख्या होगी, चार संख्या हो गई। बात समझ में आया ना, कैसे पाँच में से तीन दो गया तीन और एक जोड़ दो कितना आ गया चार। ये पॉइंट आपको याद रखनी है। ऐसे यहाँ पर भी दो सौ संतानवे से एक सौ के घटाएंगे तो कितना आएगा, सात में से एक गया छः, नौ में से जीरो होगा, दो में से एक गए, एक सौ छियानवे प्लस एक जोड़ दे तो कितनी संख्या हो गई, एक सौ संतानवे त्रिभुज क्या है, संभव है। ये पॉइंट आपको क्या करना है, याद रखना है। ऐसे कुछ भी क्वेश्चन पूछे तो आप जवाब दे सकते हैं। आइए और कुछ क्वेश्चन करते हैं, जैसे आपके सामने ये दिया गया है, आपसे कह रहा है एक समकोण त्रिभुज का आधार पाँच और कर्ण तेरह सेंटीमीटर है तो क्षेत्रफल बताइए। एक समकोण त्रिभुज है, ये नब्बे डिग्री होता है और आधार पाँच है और कर्ण तेरह है, तो आप जानते हैं समकोण त्रिभुज के हिसाब से ये पाँच ये तेरह तो ये कितना होगा बारह। पाइथागोरस प्रमेय से तेरह के स्क्वायर एक सौ उनहत्तर माइनस पचवा पच्चीस एक सौ चौवालीस आ गया। एक सौ चौवालीस का रूट कितना होता है बारह। अब आपको पता है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई होती है, आधार है पाँच बारह पंजे साठ का आधा तीस, ये इसका क्या हो गया आंसर। आगे बढ़े, एक त्रिभुज की भुजा पाँच अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात में है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। इसका मतलब ये भाई साहब एक बात बताइए, ये तीन अगर मान लें, ये चार मान लें तो गारंटेड ये पाँच होता है। हाँ, अगर ये पाँच हो गया तो ये क्या लगा सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से, तो अगर हम ये अनुपात में है तो थ्री के, फोर के, फाइव के मान सकते हैं। बात क्लियर है। तो अब बताइए ये समकोण त्रिभुज बन गया, इसका मतलब एक बटे दो आधार कितना है थ्री के और ऊंचाई कितना है फोर के, और ये किसके बराबर दो सौ सोलह के। दो दूनी कितना होता है भैया चार, दो दूनी चार होता है, दो दूनी दो तिया छः, छत्तीस छक्का दो सौ सोलह, तो के स्क्वायर का मान छत्तीस आ गया, के का मान कितना आ गया छः आ गया। ये के का मान है। आपसे पूछा क्या था परिमाप, परिमाप मान तीनों भुजाओं का योग, तो पाँच चार नौ तीन बारह, बारह के हो गया और के का मान दिया है भैया छः, बारह गुणे छः बारह छक्का भैया कितना हो बहत्तर। ये इसका क्या हो गया आंसर। बात समझ में आ गया कि नहीं आ गया। आइए और क्वेश्चन करते हैं। कहा है एक त्रिभुज की भुजा का अनुपात एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार है। भुजा ए बी सी दिया है एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे चार। तो सबसे पहले इसे हम सही रूप में ले जाए, जो अनुपात दिया है इसको सही रूप में ले आए तो इन चार तीन दो के एलसीएम बारह होता है, ऊपर बारह का क्या कर देते हैं गुणा, दो छक बारह, तीन चौके बारह, चार तीन बारह, तो इसका भुजा आ गया छः अनुपाते चार अनुपाते तीन, छः चार दस तीन तेरह, तेरह बराबर कितना दिया है बावन, क्योंकि अनुपात भुजा परिमाप होता है भुजा का योग, तो छः चार दस तीन तेरह, तेरह बराबर तेरह हमारे हिसाब से हो रहा है, लेकिन दिया कितना है बावन, तो तेरह रुपये में बावन टाफी, तेरह रुपये में चार टाफी का पूछ ले हो छोटी, छोटी माने तीन, तीन बराबर कितना हो गया बारह, ये इसका क्या हो गया आंसर। आइए और आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि एक त्रिभुज की भुजा उनतीस, इक्कीस और बीस मीटर है, तो बताइए क्षेत्रफल कितना होगा। आप चाहे हीरो सूत्र से लगा लो, आओ हीरो सूत्र से लगाओ, नहीं तो ये देखिए बीस का स्क्वायर चार सौ, चलिए हीरो सूत्र से लगाते हैं। तो आप बताएंगे बीस, बीस चालीस, बीस कितना आ गया साठ, और नौ एक दस सत्तर हो गया। इसका क्या आपका परिमाप कितना हो गया सत्तर, अर्ध परिमाप पूछे तो कितना हो जाएगा पैंतीस, तो पैंतीस गुणे यस माइनस ए, पैंतीस से उनतीस गया तो आप कहोगे भैया छः, पैंतीस से इक्कीस गया तो कहोगे चौदह, और पैंतीस से आप बात करें पैंतीस से बीस गया तो कहेंगे भैया पंद्रह। बात समझ में आया? अब इसी को सॉल्व कर लो, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगर हीरो अगर वो डायरेक्ट नहीं समझ पा रहे स्क्वायर लगा के ये समकोण त्रिभुज है तो आप ऐसे करो, तो पैंतीस ये हो गया, और बात करें ये पैंतीस और ये छः को दो गुणे तीन लिख सकते और दो गुणे सात लिख सकते, चौदह को तीन गुणे पाँच लिख सकते। अब बताइए सात पचे पैंतीस और एक पैंतीस, एक क्या हो गया, एक पैंतीस बाहर, तीन दूनी छः और तीन दूनी छः, एक छः बाहर हो गया, पैंतीस छक्का छः पंजे तीस, छः त्रिक अट्ठारह, तीन ग्यारह, दो सौ दस वर्ग सेंटीमीटर, ये इसका क्या हो गया आंसर। आइए और आगे बढ़ते हैं। कहा है यदि किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल ग्यारह छिहत्तर वर्ग सेंटीमीटर है और त्रिभुज के आधार और आधार पर लंब का अनुपात तीन अनुपात चार है तो उसका लंब क्या होगा। एक बात बताइए, आधार और लंब का ऊंचाई का अनुपात दिया तीन अनुपात चार, तो हम मान सकते हैं थ्री के और क्या हो जाएगा फोर के। तो एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई तीन गुणे चार के बराबर कितना दिया ग्यारह सौ छिहत्तर। दो से दो खत्म हो गया, तीन दूनी छः, छः से कटेगा, छः का नम छः, छः पाँच ग्यारह, छः नवा चौवन और छः छवक छत्तीस, तो के स्क्वायर बराबर आ गया एक सौ छियानवे। तो अगर के का मान पूछे तो चौदह आ गया। पूछा क्या है, लंब पूछा है, लंब माने क्या, ऊंचाई पूछा है चार के, चौदह गुणे चार कितना आ जाएगा, चौदह चौके छप्पन, ये इसका क्या बन गया आंसर। आइए और कुछ क्वेश्चन की चर्चा कर लेते हैं। जैसे जैसे अगर आपसे बात करें, कहे कि भाई साहब एक त्रिभुज, एक त्रिभुज, एक त्रिभुज की भुजा पाँच सात और दस सेंटीमीटर है, पाँच सात दस सेंटीमीटर है, क्या त्रिभुज संभव है? क्या त्रिभुज संभव है? तो अभी क्या त्रिभुज संभव है ये आपसे पूछ ले तो आपको घबराना नहीं है मेरे भाई। एक बात बताइए, अभी हमने बोला शेष दो छोटी भुजा को तीसरे से बड़ा होना चाहिए, सात पाँच बारह का मान क्या आ गया, बड़ा आ गया तीसरी से, तो ये त्रिभुज क्या है, संभव है। बात समझ में आया? अगला बात कर लें, एक त्रिभुज की भुजा अगर आपको दे दे दस ग्यारह और आपको दे दे, आपको दे दे पच्चीस, क्या ये त्रिभुज संभव है? तो आप कहोगे दस ग्यारह कितना होता है, जो छोटी का योग कितना हो रहा है, तो आप कहेंगे इक्कीस और ये आ गया पच्चीस, दो छोटी का योग छोटा हो गया तीसरी से, ऐसा त्रिभुज संभव नहीं होता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो ये रहा आपके त्रिभुज का पहला लेक्चर। अभी इसके दो लेक्चर और आएंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।